वालेकुम, कैसे हो बच्चों? ठीक हो? हम्म? अच्छा, आज देखिए बड़ी गर्मी पड़ रही है। अच्छा, गर्मी का उलट क्या होता है? उसका जो मुतज़ाद लफ्ज़ है जिसे हम अंग्रेज़ी में ऑपोजिट कहते हैं, वो क्या होता है? क्या कहा आपने? सर्दी? आपने बिल्कुल ठीक कहा, क्योंकि आज जो मैं कहानी पढ़ रही हूँ, जो किताब पढ़ रही हूँ, उसका नाम है Meri Dost. ये देखिए, Meri Dost. और इसमें जो सारी सारी किताब का मकसद है वो ये है कि कुछ थोड़े से मुतज़ाद अल्फाज से आपका तारुफ़ करवाया जाए। तो दोस्त का जो ऑपोजिट है या उसका जो उलट लफ्ज़ है वो तो होता है, क्या होता है? हाँ, दुश्मन। लेकिन दुश्मनी बहुत बुरी बात है, तो किसी को भी अपना दुश्मन नहीं बनाना चाहिए, सबको दोस्त बनाइए, ठीक है ना? तो ये किताब Meri Dost, और देखते हैं भाई कि इस किताब में क्या हो रहा है। अच्छा, Meri Dost का नाम आमना है। ये देखिए, मेरा घर आमना के घर के पीछे पतली गली में है। आमना के घर के आगे चौड़ी सड़क है। ये देखिए, अभी मैं आपको ये सड़क नहीं दिखा सकती, यहाँ पर जहाँ मैं खड़ी हूँ अपने घर के पास, वो भी चौड़ी सड़क है। उसके यानी आमना के घर के बाग में आम, अमरूद और नींबू के छोटे बड़े दरख्त हैं। ये देखिए, देख रहे हैं आप, मुंह में पानी भी आ रहा है ना, आम और अमरूद और नींबू, वाह। एक दिन मैंने देखा कि आम के दरख्त के ऊपर बंदर बैठा है और आम तोड़ तोड़ कर नीचे गिरा रहा है। ऊपर बैठा है, नीचे गिरा रहा है। ये देखिए, ये बंदर बैठा और नीचे गिरा रहा है क्या? आम। आमना कमरे में गई तो उसने देखा कि एक डिब्बे के अंदर बिल्ली के दो बच्चे बैठे हैं। बिल्ली डिब्बे के बाहर खड़ी है, वो बैठे हैं, ये खड़ी है। एक बच्चा मोटा और दूसरा दुबला। ये देखिए, आप भी देखें, आमना की अम्मी ने देखा कि पतीली में शोरबा मौजूद है, लेकिन बोटियाँ जो है ना, वो हैं गायब, मौजूद, गायब। तो आपने सुनी ये कहानी? कहानी कह लें या छोटी सी किताब है जिसका मकसद ही ये है कि आपको आ, कुछ लफ्ज़ों के उलट बताए जाएँ। तो अब आप ऐसा कीजिए कि जल्दी से इन लफ्ज़ों को तो याद करके और इनकी एक फ़हरिस्त बना दीजिए, ठीक है ना? लिख लीजिए और उसके बाद उनसे जुमले बनाइए, क्योंकि जब आप हम जुमले बनाते हैं ना तो हमें वो सारे अल्फाज बहुत अच्छे तरीके से याद हो जाते हैं। तो और भी सोचिए कितने सारे ऐसे अल्फाज हैं चाहे वो urdu में, अंग्रेज़ी में, किसी और ज़बान में जो हम रोज़मर्रा इस्तेमाल करते हैं जो एक दूसरे के उलट हैं, ठीक है ना? तो आप का काम अब ये है कि आप वो सारे अल्फाज जो आपको आते हैं या आपकी समझ में आते हैं आ, उनको जमा कीजिए और कुछ समझ में ना आए तो अपने अम्मी अब्बा को पूछिए, बड़े बहन भाइयों को पूछिए, जिससे भी मदद लेनी हो लीजिए, लेकिन उनकी फ़हरिस्त बनाना, लिस्ट बनाना बहुत ज़रूरी है, उनके जुमले बनाना और भी ज़रूरी है ताकि वो हमेशा आपको याद रहें। तो आज हमने क्या किया, ये छोटे बच्चों के लिए एक छोटी सी किताब और उसमें से हमने कुछ मुतज़ाद अल्फाज सीखे हैं। और ये मैंने बताया था, ये किताब लिखी है बानी सॉरी लिखी तो Naheed Hasan ने है और इसकी जो तस्वीरें हैं वो Bani Abdi ने बनाई है। तो अब आप जाइए जल्दी से कागज़ लीजिए, पेंसिल लीजिए और मुतज़ाद अल्फाज लिख डालिए, ठीक है। जैसे जैसे एक मैं आपको बताऊं, शुमाल और जुनूब, मालूम है ना, जो डायरेक्शंस होते हैं नॉर्थ और साउथ, या मगरिब और मशरिक़, वेस्ट ईस्ट, है ना। अच्छा, तो बहुत सारे हैं, मैं एक दो आपको चलते चलते और बता दूं। आसमान, ज़मीन, आपको नीला आसमान मेरे पीछे नज़र तो आ रहा है, है ना, और मैं खड़ी हुई कहाँ हूँ, ज़मीन पर। तो ये सारे उल, उलट जिसको कहते हैं, मुतज़ाद जिसको कहते हैं, ऑपोजिट कहते हैं, वो अल्फाज हैं। तो आप को आज का ये जो वीडियो है अगर पसंद आया तो मुझे लिखकर बताइए ना कि और आप किस किस्म के वीडियोस जो हैं वो में या कौन सी कहानियाँ सुनना पसंद करेंगे। ठीक है, खुदा हाफिज़।